हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारा हूं कि कैसे आप अपने Motorola H30 Pro Android वाइल फोन में आप हाट स्पोर्ट की सिक्योरिटी को आप जो है इनेबल कैसे कर सकते हैं यानि कि ओन कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये हाट स्पोर्ट की सिक्योरिटी सेटिंग जो है इनेबल करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में बताने जारा हूं तो चलिए आपर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने मॉइल पोन में सेटिंग पेज ओपन करना है और इसके बाद आपको सेटिंग पेज में नीचे की साइड में आना है यहाँ पर आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट का ये ओप्शन मिलेगा इसे सेलेक्ट कर लेना है अब यहाँ पर आपको नेक्स्ट पेज में हाटिस्पोर्ट एंट्ट्रिंग का ये ओप्शन मिलेगा इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है अब यहाँ पर आपको नेक्स्ट पेज में वाइफाई हाटिस्पोर्ट का ओप्शन मिलेगा इसे WPA2 personal इस option पर आपको select करना first option पर तो आपकी hot spot की security ये enable हो जाती है ठीक है और यहाँ पर जो है security setting जो है enable होने के बाद ये setting कैसे काम करेगी ये मैं आपको बता देता हूँ ठीक है तो जब भी आप अपने mobile phone के hot spot को आप चालू करेंगे on करेंगे तो कोई भी other person जो है आपके hot spot को अपने device से connect नहीं कर पाएगा बिना password डाले password उसको डालना ही पड़ेगा ठीक है तो ये setting जो है security enable करने के बाद आपकी hot spot की कुछ इस तरीके से काम करेगी आपके mobile phone में ठीक है अब यहाँ पर आपको search bar में type करना है hot spot ठीक है hot spot यहाँ पर आपको जो है type कर देना इस तरीके से तो आपको जो है नीचे की side में ये wifi hot spot का option मिल जाएगा ठीक है wifi hot spot का जब यह option शोगा इससे select करना है इससे होता है कि आपको mobile phone आपको directly इस सेटिंग में लेकर आजाएगा और इस सेटिंग को highlight करेगा ठीक है इस सेटिंग को select करने पर आपको next page में आपको hot spot की security का यह option मिल जाएगा ठीक है easily तो यह मैंने आपको एक second option बताया है shortcut तरीका इस सेटिंग को ढूंड़नेगा आपके mobile phone में